अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, आज मैं लेकर आई हूँ शब्बे बारात स्पेशल चने दाल की कतली, जो बहुत ही टेस्टी, बहुत ही मज़ेदार, साथ ही बहुत ही दानेदार बनकर तैयार होगी। तो इस रेसिपी को आप एंड तक ज़रूर देखिएगा, आपको बहुत ही पसंद आएगा। इधर हमने 1 कप चना दाल को धोकर अच्छी तरह से धो भिगो कर ले लिया है। इसे हमने चार पाँच घंटे पहले भिगो कर रखा था, आप चाहे तो रात भर भिगो कर भी ले सकते हैं। इधर हमने कढ़ाई चढ़ाई है, कढ़ाई गर्म होते ही इसमें हम चना दाल को डाल देंगे। सारा चना दाल हम एक बार डाल देंगे। उसके बाद हम इसमें एक गिलास दूध डालेंगे और इसे 10 से 12 मिनट हम उबालेंगे। ये देखिए हमने दूध डाल लिया है। आप चाहे तो इसके जगह पानी का भी यूज कर सकते हैं। अब इसे हम अच्छी तरह से मिलाकर और एक उबाल आने देंगे। जो अच्छी तरह से उबाल आ जाएगा तो इसे ढककर पकाएंगे। ये देखिए दूध में उबाल आ चुका है। इसे अब हम ढक्कन ढककर लो फ्लेम में 10 से 12 मिनट हम पकाएंगे। ये देखिए 10-12 मिनट हो चुका है, पानी दूध भी सूख चुका है। अब जो थोड़ा बाकी है उसे हम खुला में पका लेंगे। दाल भी हमारा 80% कुक हो चुका है, हमें 100% नहीं पकाना है। ये देखिए दाल हमारा कुक हो चुका है, इससे ज़्यादा हम नहीं पकाएंगे, नहीं तो दाल दानेदार नहीं बनेगा इसका कतली। ये देखिए दूध भी सूख चुका है, इसे अब हम ठंडी होने देंगे। इसे अच्छी तरह से ठंडा होने दें, उसके बाद ही इसका दरदरा सा पाउडर बना लें। ये देखिए हमारा दाल ठंडा हो चुका है। इसे अब हम मिक्सर जार में दरदरा सा पाउडर बना लेंगे। एक बार में ज़्यादा दाल नहीं डालें, थोड़ा थोड़ा दाल डालकर इसका एक दरदरा सा पाउडर बना लें। जब ठंडा हो जाए अच्छी तरह से तभी डालें, नहीं तो चिपचिपा सा बनेगा। ठंडा होने के बाद ही इसका पीसें। ये देखिए हमने सारा दाल पीस कर ले लिया है, बहुत ही दानेदार बनकर तैयार हुआ है। ये देखिए कितना खिला खिला बना है, इससे बहुत अच्छा हलवा बनता है इसका। इधर हमने अब कढ़ाई चढ़ाई है। कढ़ाई में हम 2 बड़े चम्मच भरकर घी डालेंगे। घी जब गर्म हो जाएगा तब हम अब हमने पीस के रखा है दाल, उसको अब अच्छी तरह से लो फ्लेम में 10 से 12 मिनट तक भुनेंगे, या इसका जब तक कलर ना चेंज हो जाए। दाल को अच्छी तरह से भुनने से इसका कतली या हलवा बहुत अच्छा बनकर तैयार होता है।
इसे लगातार लो फ्लेम में भूनते रहें, तेज़ फ्लेम में ना भूनें, नहीं तो ये जल सकता है। लो फ्लेम में इसी तरह से 10 से 12 मिनट तक आप भून लें। ये देखिए हमारा दाल भी अब भून चुका है, इसका कलर भी चेंज हो गया है। इसे अब हम साइड में रखेंगे। फिर से हमने कढ़ाई को चढ़ा ली है। अब हम इसमें दो चम्मच घी डालेंगे। घी जब गर्म हो जाएगा तब इसमें हम कुछ ड्राई फ्रूट डालेंगे। इसमें हमने 20-20 ग्राम पिस्ता, चिरौंजी, बादाम, काजू और किशमिश लिया है। सारा चीज़ों को हमने बारीक काटा है। सब हम डालकर अब इसको घी में भून लेंगे कुछ सेकंड के लिए। किशमिश को बाद में ही डालें क्योंकि वो जलने लगती है। ये देखिए भून चुका है। उसके बाद हम अब किशमिश को ऐड करेंगे। इसको भी एक दो सेकंड के लिए भून लेंगे। किशमिश भी हमारा फूलने लगा है, ये भून चुका है। इसमें अब हम शुगर ऐड करेंगे। ये देखिए हमने इसी कटोरी से एक कटोरी चना दाल लिया था। इसी कटोरी से हम थ्री फोर कप चीनी लिया है। आप चाहे तो बराबर मात्रा में ले सकते हैं। अब हम इसी कटोरी से दो कटोरी पानी डालेंगे। ये देखिए हमने दो कटोरी पानी डाल दिया है। इसे अब हम उबाल आने देंगे। चीनी को मिक्स करते हुए हम उबाल आने देंगे और इसे गाढ़ा होने तक पकाएंगे। ये देखिए हमने केसरी कलर का एक पिंच डाला था, इससे कलर अच्छा आता है। आप चाहे तो इसे स्किप कर सकते हैं, बिल्कुल ऑप्शनल है। अब हम केवड़ा वाटर लेंगे दो तीन ड्रॉप्स। इसी साथ हमने आधा छोटा चम्मच इलायची लिया है कूटकर। ये देखिए हमारा चार पाँच मिनट हो चुका है और हमारा पानी गाढ़ा हो चुका है। इधर हम एक प्लेट में थोड़ा घी डालकर ग्रीस कर लेंगे। इधर हमारा पानी गाढ़ा हो चुका है, चिपचिपा होने लगा है। अब इसमें हम जो पाउडर पीस कर रखा है इसे अब हम हलवा बनाएंगे। बहुत ही अच्छी, बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होती है। इस तरह से बनाकर देखिएगा, आपको बहुत ही पसंद आएगा। अब हम थोड़ा थोड़ा डालकर और इसे मिक्स करते हुए हम बनाएंगे। एक ही बार में एक ज़्यादा ना डालें, नहीं तो गुठलियाँ बन सकती है। इधर आप चाहे तो इस समय किसी की मदद भी ले सकते हैं। थोड़ा थोड़ा डाल डाल कर और पकाएं। ये देखिए हमने थोड़ा थोड़ा डालकर सारा मिक्स कर लिया है। ऐसे ही हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे।
लगातार चलाते हुए लो फ्लेम में इसे पकाएं, तेज़ में नहीं पकाएं, नहीं तो तुरंत पानी सूख जाएगा और अच्छी तरह से नहीं बनेगा। ये देखिए हमने सारा अच्छी तरह से भून लिया है, अच्छी तरह से हमने मिक्स कर लिया था। इसमें अब हम दो चम्मच घी डालेंगे और इसे दो तीन मिनट के लिए और पका लेंगे। ये देखिए हमने दो चम्मच घी डाला है। इसे बहुत ही टेस्टी बनेगी और इसका स्वाद और बढ़ जाएगा और हमारा हलवा या कतली बनकर अच्छा सा दानेदार बनकर तैयार होगा। इसी तरह से हम दो तीन मिनट अच्छी तरह मिक्स करते हुए भून लेंगे। ये देखिए हमारा हलवा, चना दाल का हलवा बनकर तैयार हो चुका है। बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होती है। ऐसा ही अच्छा तरह से मिक्स करते हुए अब इसका हम प्लेट में निकाल लेंगे। हमने जो घी डालकर रखा था इसी प्लेट में हम सारा हलवा डाल लेंगे और इसको अच्छी तरह से चिकना कर कर प्लेट में फैला लेंगे। ये देखिए हमने स्पैचुला की मदद से चारों तरफ फैलाते हुए अच्छी तरह से प्लेट में चिकना कर लिया है। इधर अब हम ऊपर से जो हमने ड्राई फ्रूट काट कर रखा था उसे अब हम ऊपर से थोड़ा डाल देंगे। इसे देखने में भी अच्छा लगेगा और खाने भी बहुत अच्छा लगता है। अब हम ऊपर से जो पिस्ता काट के रखा था अब उसको भी हम ऊपर से डाल देंगे और स्पैचुला की मदद से हम सारा ड्राई फ्रूट को अब हम अच्छी तरह से स्पैचुला की मदद से हम चिपका देंगे। और इसका अब हम अपने मन पसंद के अनुसार हम इसका कट लगा लेंगे। कट लगाने के बाद इसे आप तुरंत ना निकालें, एक दो घंटे होने के बाद इसे ठंडी होने दें अच्छी तरह से, उसके बाद निकालें, नहीं तो तुरंत निकालने से टूट सकता है। ये देखिए हमारा chana dal katli बनकर तैयार हो चुका है। बहुत ही टेस्टी, बहुत ही मज़ेदार बनकर तैयार हुआ है। ये शब्बे बारात आप अपने घर पे बना के देखिएगा और मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए कि कैसी बनी है। मेरे वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। ऐसा ही वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। अस्सलाम वालेकुम, खुदा हाफिज़। मिलती हूँ अगले ही नेक्स्ट वीडियो में।